RD SHARMA solution देख रहे हैं, क्लास 11th है ये, CHAPTER 23, The Straight Lines exercise है 23.3। पहला सवाल है, find the equation of a line making an angle of 150 degree with the x axis and cutting off an intercept 2 from y axis. तो इसमें क्या करना है आपको, y equals to m x plus c formula use करना है या कहें रिलेशनशिप यूज करना है। इसमें m जो होता है स्लोप होता है, जो आपको इसमें दिया हुआ है, m दिया है, m होता है tan थीटा और थीटा यहाँ पर दिया है 150 डिग्री। तो ये तो हमारे पास है, y और x वेरिएबल है, c, c होता है y इंटरसेप्ट, यानी अगर कोई लाइन इस तरीके से काट रही है तो ये जो यहाँ से यहाँ तक की दूरी है, यहाँ से यहाँ तक की, यही c है। तो यहाँ पर आपको y इंटरसेप्ट भी दिया हुआ है, यानी y इक्वल्स टू m, पहले m देख लेते हैं, m है tan 150 डिग्री, 150 डिग्री इसको लिख सकते हैं tan 180 माइनस थर्टी लिख सकते हैं, और tan 180 माइनस थीटा होता है माइनस टेन थीटा, तो माइनस टेन थर्टी हो गया ये, तो माइनस टेन थर्टी क्या हो जाएगा वन बाय रूट थ्री, तो माइनस वन बाय रूट थ्री हो गया। तो इस c की जगह तो आप minus one by root three रख देंगे, सॉरी इस m की जगह minus one by root three रख देंगे। इस c की जगह क्या रखेंगे फिर, कौन जो आपका इंटरसेप्ट दिया हुआ है वो इंटरसेप्ट आपको y इंटरसेप्ट ये सवाल में आपको 2 दिया है, यानी कि ये जो पॉइंट है वो आपका जीरो कॉमा टू है, तो आपको y टू दिया हुआ है, तो ये c टू दिया हुआ है, इसको y इंटरसेप्ट है तो c कर दीजिए, यहाँ पर 2 रखिए, इसकी जगह माइनस वन बाय रूट थ्री रखिए, दोनों साइड रूट थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपका इक्वेशन आ जाएगा। Find the equation of a straight line with slope 2 and y intercept. अब इसमें क्या है कि सब में ये जो जितने क्वेश्चन आ रहे हैं, तीन सवाल हैं, ये तीन पार्ट हैं, इसमें स्लोप दिया हुआ है, y इंटरसेप्ट दिया है, तो y equals to m x plus c, slope आपको दिया है 2, तो m की जगह 2 रख दीजिए, और स्लोप, स्लोप जो y इंटरसेप्ट दिया है वो 3 दिखा है, तो यहाँ 3 रख दीजिए, तो टू एक्स प्लस थ्री आ गया। यहाँ पर दिया स्लोप माइनस वन बाय थ्री है, y इंटरसेप्ट माइनस फोर है, तो m की जगह आप क्या रखेंगे, y equals m x plus three, m की जगह आप माइनस वन बाय थ्री रख दीजिए, और c की जगह y इंटरसेप्ट आपको दिया है माइनस फोर, तो इसकी जगह माइनस फोर रख दीजिए यहाँ, और दोनों साइड आप 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, रीअरेंज कर लीजिए, three y plus x equals to minus twelve आ जाएगा। फिर यहाँ पर आ गया आपका स्लोप दिया हुआ है minus two and intersecting the x axis at distance 3 units to the left of origin. अब इसमें यह है कि स्लोप को आपको दिया हुआ है, y इंटरसेप्ट क्या है इसका, y इंटरसेप्ट क्या है, तो इसमें लिखा है intersecting the x axis at a distance 3 unit to the left of the origin.
यहाँ पर आपका दिया है एक्स एक्सिस, अब left of the origin, origin ये है, लेफ्ट गया यहाँ पर थ्री यूनिट हो गया तो ये थ्री हो गया, माइनस थ्री, क्योंकि एक्स माइनस थ्री है। अब यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रही है, अब लाइन कैसे जा रही है मुझे नहीं पता, ऐसे भी जा सकती है ऐसे भी जा सकती है, लेकिन मुझे ये ज़रूर पता है कि इस पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट है वो माइनस थ्री और जीरो है। तो एक लाइन जिसका m माइनस टू है और इस जो पास हो रही है माइनस थ्री जीरो से, उसकी इक्वेशन बनेगी y minus y one equals m x minus x one. M की जगह आप माइनस टू रखेंगे, एक्स वन की जगह रखेंगे आप माइनस थ्री और वाई वन की जगह रखेंगे आप जीरो। ये इक्वेशन बन जाएगी इसकी। Find the equations of the bisector of the angle between the coordinate axis. तो आपको इक्वेशन निकालनी है of the bisector of the angles between the coordinate axis. तो इसमें ये कोऑर्डिनेट एक्सिस है, तो लाइन कुछ इस तरीके से बन सकती है, ये भी बाइसेक्ट कर रही है, और लाइन इस तरीके से बन सकती है जो बाइसेक्ट कर रही है, ओरिजिन से पास होगी, राइट। तो इसकी ये लाइनें कैसे बनेगी, मतलब दो लाइनें बनेंगी बेसिकली। तो सबसे पहले आप देखें कि जो इसमें y equals to m x plus c लगाएंगे या आप y minus y one equals m x minus x one लगाएंगे। देखिए दोनों ही लगा सकते हैं, कैसे मैं बताता हूं आपको। जब ये लाइन यहां से ऐसे पास हो रही है और आपको ये पता है कि ये एंगल 45 डिग्री, क्योंकि एंगल एंगल बाइसेक्टर है, ये पूरा का पूरा 90 डिग्री है, एंगल बाइसेक्टर मतलब 45 डिग्री, तो m कितना हो गया tan 45 डिग्री, है ना। tan 45 कितना होता है वन, तो m की जगह आप कितना डालेंगे वन, और c इंटरसेप्ट क्योंकि यहाँ इंटरसेप्ट है ही नहीं है तो यहाँ से पास हो रही है तो ये हो गया जीरो, ठीक। Y आपका जो c है, y इंटरसेप्ट आपका जीरो है और m आपका वन हो गया, तो y बराबर x हो गया ये। एक तो ये लाइन हो गई। दूसरे में क्या करेंगे, ये भी लाइन हो सकती है, तो यहां से यहां तक आइए आप, इससे इस जगह तक आइए, तो ये कितना, ये 45 है, ये भी 45 है, तो ये पूरा कितना हो जाएगा, यहां से यहां तक 90 और ये 45, ये 45, ये 45, तो 135 डिग्री हो गया। तो y equals to m x plus c लगाइए फिर से, c आपका जीरो है क्योंकि कोई y इंटरसेप्ट नहीं है, जीरो है। M की जगह क्या रखेंगे आप, 10, इस बार रखेंगे 135 डिग्री, और टेन 135 डिग्री आप जानते हैं टेन 180 माइनस फोर्टी फाइव करेंगे इसको, ये आपको बनेगा माइनस टेन फोर्टी फाइव डिग्री यानी कि माइनस वन, तो y बराबर हो गया माइनस, मैं m की जगह माइनस वन रख रहा हूँ, माइनस एक्स। तो एक बार y equals to x, y equal to minus x, और एक बार y इक्वल्स टू x, यानी कि y equals to plus minus x लिख सकते हैं, या इसको लिखेंगे y equals to plus minus x equals to zero. ये आपकी इक्वेशन हो गई, ठीक। या आप x, x को भी लिख सकते हैं x plus minus y equals to zero, एक ही बात है, क्योंकि माइनस से मैं मल्टीप्लाई कर दूँ दोनों साइड को तो यही बात आ जाएगी। तो इसको ऐसे करना है, और भी तरीके हैं जो यहाँ पर दिया हुआ है, इसको भी आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ये तरीका ज़्यादा बेहतर है।
Find the equation of a line which makes an angle of tan inverse three. अब आपको एंगल दिया है टेन इनवर्स थ्री, इसका मतलब टेन थीटा दिया है आपको थ्री और टेन थीटा एम होता है, तो एम है tan theta with the x axis and cuts off the intercept of y axis on the negative direction of y axis. यानी इंटरसेप्ट जो है वो यहां पर कटा, लाइन कैसे जा रही है मुझे नहीं पता, लेकिन यहां पर ये जरूर पता है कि यहां पर माइनस फोर की कटिंग हो रही है, जीरो माइनस फोर इसका कोऑर्डिनेट है। ओके, तो माइनस फोर इसका इंटरसेप्ट है यहां से यहां तक। तो एम आपके पास आ गया, ये आपका एम आप रखेंगे तीन और सी आप रखेंगे minus four, y equal to m x plus c में यहाँ थ्री रख दीजिए, यहाँ पर माइनस फोर रख दीजिए, ये इक्वेशन आ जाएगी। नेक्स्ट में क्या है, find the equation of a line that has y intercept minus four and is parallel to the line joining two minus five and one and two. तो इसमें सीधी सी बात है कि y equals to m x plus c में हमारे पास क्या क्या चीजें मिली हुई है। पहली चीज ये है कि y इंटरसेप्ट दिया हुआ है, यानी कि c हमारे पास माइनस फोर है, हमें निकालना है m, लेकिन इन्होंने कहा है कि एक लाइन पैरेलल है इससे टू, ये जो लाइन है टू माइनस फाइव और वन टू से पैरेलल है, तो पहले इसका स्लोप निकाल लेते हैं और यही स्लोप इसका स्लोप हो जाएगा क्योंकि दोनों पैरेलल है। तो इसका क्या होगा, y two minus y one by x two minus x one, यानी कि ये five two minus of minus five divide by one minus two, ये हो गया माइनस सेवन। तो आपका ये स्लोप मिल गया क्योंकि ये लाइन ये लाइन और हमारी हमारी जो लाइन है वो दोनों पैरेलल है, तो स्लोप बराबर होगा तो एम की जगह माइनस सेवन रख दीजिए, सी की जगह माइनस फोर, ये आपकी इक्वेशन आ जाएगी। Find the equation of a line which is perpendicular to the line joining 4, 2 and 3, 5 and cuts off an intercept of length 3 on y axis. इसका मतलब सीधी सी बात है कि y इंटरसेप्ट जो है वो c आपको तीन तो दिया हुआ है, लेकिन हमारी जो लाइन है y equals to m x plus c, हमारी जो लाइन है, हमारी लाइन को मैं L1 कह देता हूँ, और जो लाइन इन्होंने दी हुई है वो दोनों परपेंडिकुलर है, और ये जो इन्होंने लाइन दी है वो पास हो रही है फोर टू से और थ्री फाइव से। तो हम इसका स्लोप निकालेंगे पहले, और इसका स्लोप मान लीजिए m1 आता है, हमारा स्लोप मान लीजिए m2 है, m1 m2 minus one करेंगे तो इससे हमारा हमारा स्लोप आ जाएगा, स्लोप मिल गया और c यानी कि y इंटरसेप्ट मिल गया, हम इक्वेशन निकाल सकते हैं। तो पहले इसका स्लोप निकालते हैं, स्लोप क्या आएगा, y minus two by three minus four, ये हो गया y five minus two by three minus four, यानी कि three by minus one minus three आ गया। अब यहाँ पर रख दीजिए, हमको एम टू निकालना है, तो m two into minus three बराबर माइनस वन, तो एम की एम टू कितना आ जाएगा वन बाय थ्री, क्योंकि minus one by minus three minus minus cancel कर दिया, एम टू आपका वन बाय थ्री आ जाएगा। मतलब हमारा एम जो है वो वन बाय थ्री आ गया, स्लोप भी सी सी हमारा जो वाई वाई इंटरसेप्ट जो हो गया वो थ्री आ गया, स्लोप हमारा वन बाय थ्री आ गया। Y equal to m x plus three में एम की जगह आप तब्दील कर दीजिए वन बाय थ्री, सी की जगह आप रखेंगे थ्री, ये आपकी इक्वेशन आ जाएंगी। तो दोनों साइड आपको तीन से मल्टीप्लाई करना है बस।
Find the equation of the perpendicular to the line segment joining 4 3 and minus 1 minus 1 1 if it cuts off an intercept minus 3 on the y axis. जहां इंटरसेप्ट y axis पे हो, सीधी सी बात है, c हमारा माइनस थ्री दिया हुआ है। दूसरा ये कहा गया है कि find the equation of of the of the perpendicular to the line segment joining. तो हमारे पास एक लाइन ऐसी है जो आपकी जा रही है, इसकी जो वैल्यू दी गई है फोर थ्री और माइनस वन और वन, तो बिल्कुल सेम सेम सवाल है। हमारी लाइन जो है वो इसके परपेंडिकुलर है, तो पहले इसका स्लोप निकालेंगे। स्लोप क्या निकालेंगे, one minus one minus three और माइनस वन माइनस फोर, ये हो गया आपका, तो टू बाय फाइव आया। अब टू बाय फाइव इंटू हमारा जो स्लोप है वो बराबर माइनस वन कर दीजिए, क्योंकि ये दोनों लाइन परपेंडिकुलर है, हम हमारा स्लोप एम मान लेते हैं इसका, ये दोनों परपेंडिकुलर है, तो एम कितना आ जाएगा माइनस फाइव बाई टू। तो हमारा स्लोप आ गया minus five by two, C हमारे पास माइनस थ्री है, y equal to m x plus c में रख दीजिए, एम की जगह आप माइनस फाइव बाई टू रखेंगे, सी की जगह माइनस थ्री रखेंगे, रीअरेंज करेंगे, two y plus five x plus six equal zero आ जाएगा। अगला जो सवाल है इसमें है find the equation of a straight line intersecting y axis at a distance of two units. का मतलब सीधा है कि आपके पास एक लाइन है और वो इस तरीके से पास हो रही है कि y axis y axis at a distance of two units above the origin, मतलब यहां पर कहीं की बात हो रही है जीरो टू, तो उसका आपको सीधा वाई इंटरसेप्ट सी तो मिल ही गया, सी मिल गया कितना है टू, और ये पॉइंट भी मिल गया, या मान लीजिए एक्स वन वाई वन है, ये लाइन हमारी इससे पास हो रही है। And making an angle 30 degree with the positive direction of x axis. तो अगर ये ऐसी लाइन है, यहां से आता एंगल जो है 30 डिग्री दिया हुआ है, तो एम कितना होगा tan 30 डिग्री। टेन थर्टी कितना होता है आपको वन बाय रूट थ्री। तो y minus y one equals to m x x minus m x minus x one, m तो आपके पास वन बाय रूट थ्री आ गया, यहाँ पर वन बाय रूट थ्री रख दीजिए और इस एक्स वन की जगह आप रख दीजिए जीरो और यहाँ पर टू रख दीजिए वाई वन की जगह, यहाँ पर आपका टू आ गया। तो बस ये आपकी इक्वेशन हो गई, y माइनस टू बराबर one by root three x minus zero, दोनों साइड रूट थ्री से मल्टीप्लाई करिए, इसको इधर ले आइए, x minus root three y plus two root three equals to zero. ये एन सी ई आर टी का सवाल है। तो ये बात हुई इस एक्सरसाइज की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।